हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान प्लस पर। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने अपना जो परीक्षा कैलेंडर व नई भर्तियों का कैलेंडर आखिरकार जारी कर दिया है। पुरानी परीक्षाएँ जो हैं वो नवंबर से मार्च तक होंगी। लेखपाल के सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर पहली भर्ती होगी। पाँच पीईटी के बाद पाँच भर्तियों का विज्ञापन निकलेगा, जिनकी परीक्षाएँ मार्च तक कराई जाएँगी। हालाँकि मार्च की परीक्षाएँ नहीं हो पाएँगी जितने भी हैं, क्योंकि मार्च में लग जाएगा चुनाव, आचार संहिता और चुनाव होगा। सितंबर तक की पुरानी भर्तियाँ, सितंबर तक जितनी भी पुरानी भर्तियाँ हैं उनको पूरा कर लिए जाने का लक्ष्य है। लोअर मेंस, एएसओ, जेई आदि की परीक्षाएँ अक्टूबर से। तो चलिए खबर को थोड़ा सा विस्तार से देखते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार हैं, चैनल को सब्सक्राइब तथा बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलेगा। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग मार्च 2022 तक के परीक्षाओं का प्रस्तावित कार्यक्रम जारी किया है। आयोग जानता है कि मार्च के बाद फिर दो साल हम आराम करेंगे, तीन साल, इसीलिए केवल मार्च तक का कैलेंडर जारी किया है। फिलहाल एक जो एक दो हज़ार इक्कीस यानी कि पीईटी की परीक्षा आप सभी को पता है कि 20 अगस्त को होगी। उसके बाद जो पुरानी भर्ती में मंडी परिषद के एक ड्राइवर की भर्ती 16 पदों के लिए निकली थी, उसकी जो परीक्षा है वो सितंबर माह में आयोग करा लेगा, जिसका कि सूचना आपको उम्मीद है कि अगले सप्ताह तक देखने को मिल जाएगी। चार दो हज़ार अठारह यानी कि जेई की परीक्षा जो है 2018 वाली, जिसमें चौदह सतहत्तर पोस्ट हैं, अक्टूबर माह में आयोजित करा ली जाएगी। एक दो हज़ार उन्नीस यानी कि सम्मिलित अवर अधीनस्थ सेवा सामान्य चयन प्रतियोगात्मक परीक्षा यानी कि लोअर मेंस की जो मुख्य परीक्षा छः सौ बहत्तर पदों के लिए है, ये भी अक्टूबर में ही करा ली जाएगी। अक्टूबर में दो परीक्षाएँ, सितंबर में एक परीक्षा कराई जाएगी। उसके बाद प्रारंभिक पात्रता परीक्षा के परिणाम के उपरांत प्रकाशित विज्ञापन पीईटी 2021 के अंतर्गत राजस्व लेखपाल की जो मुख्य परीक्षा है वो नवंबर 2021 में करा ली जाएगी। इसमें कुल मिला के सात हज़ार आठ सौ बयासी हैं। वहीं पे पीईटी के बाद स्वास्थ्य कार्यकर्ता व समान योग्यता वाले जो अन्य पद होंगे, करीब 9212 पद होंगे, जो नवंबर 2021 में परीक्षा होगी। तो नई भर्ती दो ही होगी, जिसमें राजस्व लेखपाल के जो अभ्यर्थी योग्य हैं वो यहाँ पे देख सकते हैं, आपकी नवंबर में परीक्षा करा ली जाएगी। उसके अलावा स्वास्थ्य कार्यकर्ताओं की परीक्षा भी करा ली जाएगी नवंबर में ही।
ये दो परीक्षा नवंबर में होंगी, अक्टूबर में पुरानी परीक्षाएँ होंगी, नवंबर में कोई भी पुरानी परीक्षा आयोजित नहीं कराई जाएगी। हर माह आयोग केवल दो परीक्षाएँ रखा है। आयोग यदि चाहता भर्तियाँ तेज करना तो तीन परीक्षाएँ भी रख सकता था 2016 की तरह, लेकिन फिलहाल आयोग की मंशा ही नहीं है काम करना, तो अब आगे क्या कहें। सात 2019 यानी कि सहायक सांख्यिकीय अधिकारी, सहायक शोध अधिकारी एएसओ की 904 पदों के लिए दिसंबर में परीक्षा करा ली जाएगी। वहीं वन रक्षक के लिए जो परीक्षा होगी 655 पदों के लिए 2019 में इनका विज्ञापन निकला था, ये भी दिसंबर 2021 में करा ली जाएगी। छः 2019 बोरिंग टेक्नीशियन की परीक्षा चार सौ छियासी पदों के लिए जनवरी में होगी। वहीं पे अट्ठाईस 2016 जो है अवर अभियंता यानी कि जेई की जो परीक्षा टू है जो 2016 विज्ञापन निकला था, ये भी जनवरी में करा ली जाएगी। इसके अलावा तो ये मुख्य परीक्षाएँ जो पुरानी है उसमें एक दो को छोड़ के लगभग पुरानी आयोग निपटा दिया है। अब देखिए प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के परिणाम के उपरांत प्रकाशित विज्ञापित पद की मुख्य परीक्षा जो है कृषि प्राविधिक गन्ना पर्यवेक्षक सामान्य योग्यता वाले अन्य पद लगभग 2500 पद होंगे। ए, पता नहीं आयोग क्या कर रहा है, ये नहीं समझ में आ रहा है। इसमें कृषि प्राविधिक के ही करीब 2000 से अधिक विज्ञापन आयोग को मिला है। अब इसमें किसके पद आयोग ने दिया है, क्या पदों की संख्या बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, अभी कुछ भी नहीं पता है पता है लेकिन इनकी परीक्षा जो है फरवरी में कराए जाने की बात कही जा रही। एक सम्मिलित तकनीकी सेवा चयन की जो भर्ती आई थी चार सौ छियासी पदों के लिए, फरवरी में ही इनकी परीक्षा करा ली जाएगी। 2016 की ये भर्ती है। फिलहाल जनवरी तक की तो परीक्षाएँ होंगी, फरवरी में भी एक परीक्षाएँ हो जाएंगी। उसके अलावा फरवरी की अंतिम सप्ताह में परीक्षाएँ रखता है आयोग तो थोड़ा मुश्किल हो सकती है, क्योंकि फिर इलेक्शन शुरू हो जाएंगे तो यहाँ पे परीक्षाएं बहुत मुश्किल है। अब वीडियो 2018 की पुनर्परीक्षा जो लोग कह रहे थे कि सितंबर अक्टूबर माह में करा ली जाएगी, ये उन्नीस सौ तिरपन पदों के लिए पुनर्परीक्षा जो कोर्ट द्वारा रद्द की, जो आयोग द्वारा रद्द की गई थी भर्ती, ये मार्च 2022 में ही कराई जाएगी। इसके अलावा एक और विज्ञापन निकलेगा कनिष्ठ सहायक का, जो नया विज्ञापन निकलेगा पीईटी के बाद, कनिष्ठ सहायक आशुलिपिक व सामान्य योग्यता वाले अन्य पद, यानी कि इंटरमीडिएट में एक और इसमें हो सकता है कंप्यूटर ऑपरेटर आदि। सबसे बड़ा यहाँ पे दुखद है कि जूनियर असिस्टेंट यहाँ पे अगर सभी को मिला के केवल 2000 पद कैसे पॉसिबल है।
आयोग को केवल जूनियर असिस्टेंट के पाँच से छः हज़ार पदों का विज्ञापन, स्टेनोग्राफर के करीब कुल मिला के अभी तक 1500 से अधिक पदों पर विज्ञापन और कंप्यूटर ऑपरेटर के 500 से अधिक पदों का विज्ञापन निकला है। तो ये 2000 कैसे हो सकता है? इसका मतलब साफ है कि आयोग जो है परीक्षा कराना ही नहीं चाहता है, इसीलिए यानी कि पूरी भर्ती निकालना ही नहीं चाहता है, इसीलिए केवल 2000 पद। तो बहुत ही दुखद ये चीज़ है जो कि निकल के सामने आ रही है यूपी ट्रिपल एस सी से। फिलहाल इसकी परीक्षा मार्च में प्रस्तावित है, विज्ञापन तो आ जाएगा, भर्ती किसी भी प्रकार से पूरी नहीं होगी, मार्च में परीक्षाएँ नहीं हो पाएंगी, मार्च की परीक्षाएं। इसी प्रकार पीईटी से प्रयोगशाला प्राविधिक एक्सरे सामान्य योग्यता की परीक्षा लगभग 1200 पद होंगे मार्च 2022 में, ये भी परीक्षाएं नहीं हो पाई। तो कुल मिला के आप देखिए तो पीईटी से निकलने वाली नॉर्मल भर्ती जो नॉर्मल लगभग सभी अभ्यर्थी हैं वो कनिष्ठ सहायक की होगी और उसके अलावा लेखपाल की होगी। इसके अलावा कोई भी अभ्यर्थी अन्य किसी भी प्रकार के पदों के लिए योग्य नहीं होगा, जो कि बहुत दुखद है आयोग की तरफ से। और यहाँ पे ज़्यादातर भर्तियाँ ग्रेजुएट लेवल की जो मेन पद आते हैं, जैसे इंजीनियर की भर्ती नई आनी थी उसके विज्ञापन का पता नहीं, सहायक लेखाकार के विज्ञापन का पता नहीं, लोअर मेंस की भर्ती का कुछ पता नहीं कब होगी, मंडी परिषद के नई भर्ती का कुछ पता नहीं, बहुत सारे अन्य भर्तियां हैं जिनका कुछ पता नहीं है क्या करेंगे क्या नहीं। अब बात करते हैं नई भर्तियों, जो भर्तियां चल रही हैं उनके स्टेटस की। 24 जुलाई की नोटिस आप एक बार फिर से देख सकते हैं। सम्मिलित आयोग द्वारा आयोजित प्रतियोगी परीक्षाएं जिनका परिणाम माह अगस्त तथा सितंबर में घोषित किया जाना प्रस्तावित है। हालांकि यूपी ट्रिपल एस सी अपना कैलेंडर कितना फॉलो करती है आप सभी को पता है। फिलहाल 26 2016 यानी कि जूनियर असिस्टेंट के कुल मिला के पंद्रह विभागों पे जो भर्ती निकली थी उसमें साक्षात्कार जो है 31 अगस्त से प्रस्तावित है, 20 जुलाई को इसका परिणाम घोषित किया गया। इसकी आगे पर साक्षात्कार के बाद परिणाम कब आएगा इन कुछ पता नहीं है। फिलहाल सितंबर में साक्षात्कार करा लिया जाएगा। आबकारी की भी हमने बताया था, इसका जो है सितंबर माह में इसका साक्षात्कार आयोजित किया जाएगा, अगस्त में इसका परिणाम जारी कर दिया जाएगा। उसके अलावा जो है निदेशक प्रशिक्षण एवं सेवा योजन के तेरह अन्य विभाग पे जो बाईस दो हज़ार सोलह यानी कि लोअर टू की जो भर्ती निकली थी उसका परिणाम अगले महीने आपको यूपी ट्रिपल एस सी की वेबसाइट पे देखने को मिलेगा। होम्योपैथिक की जो दूसरी लिस्ट है वो इसी माह घोषित की जाएगी। माह अगस्त में इसका जो है अभिलेख आदि परीक्षण होगा दूसरी लिस्ट का, हमने पहले ही बताया था। उसके बाद अंतिम परिणाम सितंबर में ही कह रहे हैं घोषित कर देंगे। फिलहाल कंप्यूटर ऑपरेटर 2016 की भर्ती थी जिसमें टाइपिंग पूरा हो चुका है। अंतिम परिणाम माह सितंबर में, इसमें इंटरव्यू नहीं था तो सितंबर माह में जो है इनका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, अच्छी बात है।
चार दो हज़ार उन्नीस यानी कि जूनियर असिस्टेंट की जो परीक्षा हुई थी, जिसकी की टाइपिंग चल रही है, उनतीस जुलाई तक निर्धारित है। तदुपरांत अगस्त माह में टंकण परिणाम का रिजल्ट व अभिलेख परीक्षण किया जाना प्रस्तावित है। अंतिम परिणाम माह सितंबर में घोषित किया जाना प्रस्तावित है। अच्छी बात है कि अगर ये जूनियर असिस्टेंट के इंटरव्यू से पहले रिजल्ट घोषित कर देते, लेकिन फ़िलहाल ऐसा पॉसिबल नहीं होगा। यानी कि काफ़ी सारे भर्ती अभ्यर्थी जो हैं वो जूनियर असिस्टेंट में भी सेलेक्ट होने वाले हैं 2016 में और 2019 में भी। तो काफ़ी ज़्यादा सीटें खराब जाने वाली हैं आयोग के द्वारा। एक भर्ती चाहे तो जूनियर असिस्टेंट 16 का इंटरव्यू लेट कर देते, ए, चाहे ये दो हज़ार सोलह उन्नीस को लेट कर देते, लेकिन ये थोड़ा सा गड़बड़ कर रहे हैं। फ़िलहाल मंडी परिषद का जो वो जो परिणाम है, आशुलिपिक इत्यादि की जो परिणाम है वो आपका माह अगस्त में अभिलेख आदि परीक्षण हेतु घोषणा की जाएगी और अंतिम परिणाम माह सितंबर में, माह अगस्त में अभिलेख परीक्षण हेतु परिणाम की घोषणा के उपरांत अंतिम परिणाम सितंबर में घोषित किया जाना प्रस्तावित है। तो ये कुल मिला के कैलेंडर रहा है। अगले महीने मंडी परिषद का रिजल्ट आ जाएगा, लोअर टू का आ जाएगा। यहाँ पे बाकी अन्य भर्तियों का जो परिणाम पेंडिंग है वो सारे आ जाएंगे। तो ये रही अपडेट, इस वीडियो में इतना ही। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।